नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. शुरुआत कर दिए हैं नए दिन की और वर्ष का दूसरा दिन। निस्संदेह आप लोगों ने खूब अच्छे से एंजॉय किया होगा नववर्ष आंग्ल कैलेंडर का, और यही तो अब ज्ञात है और जो समक्ष है ज्ञात है वही हमारे लिए शुभ है। बाकी तो अपना चैत्र माह से जब नववर्ष नव संवत आरंभ होता है तो उसकी एक अलग परंपरा है, उसका एक नया विधान है। फिलहाल आज दूसरे दिन की पूरी रूपरेखा, पूरा सकारात्मक प्रभाव सब कुछ लेकर के उपस्थित हूँ आप लोग के समक्ष। आप लोग पूरे दिन को कैसे बेहतर करें और दिन आपके लिए कैसे बेहतर हो, इसकी पूरी जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। आपको जानकारी ये भी दे दें कि आप लोग हमसे मुलाकात कर सकते हैं गोरखपुर, पटना, रांची, नागपुर, रायपुर आदि शहरों में, जिसका डिटेल हमने आपके साथ शेयर किया है। और कार्यालय के किसी भी नंबर पर आप लोग तुरंत व्हाट्सएप करिए और मिलने का समय सुनिश्चित करिए। तो आइए शुरुआत करें आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। पौष माह कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि, चंद्रमा आज सिंह राशि में शाम छह बज के सत्ताईस मिनट तक, ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट तक पूर्वा फाल्गुनी और इसके बाद उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र। शुक्र का नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी यह सूर्य का नक्षत्र है। योग रहेगा सौभाग्य, तदनुसार दिनांक 2 जनवरी दिन मंगलवार। मंगलवार को राहु काल दोपहर तीन से चार बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय दोपहर बारह से एक बजकर तीस मिनट तक। राहु काल आप सब नए और शुभ कार्यों के लिए ना किया करें। राहु काल में कोई काम, गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। गुलिक काल आपके लिए सकारात्मक होता है, इसमें काम आपके बनते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब आइए आरंभ करते हैं आज के पूरे दिन के हाल की, आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, सिंहस्थ चंद्रमा, शुक्र और सूर्य के नक्षत्र का प्रभाव, शिक्षा के लिए स्थिति ग्राह्य और सकारात्मक है। पढ़ाई के वो अवसर जो अब तक मिस थे, जो अब तक नहीं थे, उन अवसर का लाभ आपको प्राप्त होगा। शिक्षा का क्षेत्र एक सकारात्मक क्षेत्र पैदा करता है। व्यापार के लिए अवसर अच्छे मिल रहे हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा समझदारी का परिचय देना होगा। बिजनेस आपके लिए उत्तम परिणाम प्रदान कर रहा है। बिजनेस के क्षेत्र को आप सकारात्मक समझकर कदम बढ़ा सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा उतार चढ़ाव बढ़ा रहेगा। कुछ सूर्य के साथ प्रभाव, कुछ शुक्र के साथ प्रभाव। सरकारी क्षेत्र को आप एक अलग तरह से बल दे सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता अवश्य प्रदान करेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल, संतान को लेकर के कोई बड़ा फैसला, ससुराल से रिश्ते में मधुरता, ये सारी चीज़ें आज मेष राशि वालों के हिस्से में आ रही हैं। बात करें अगर हम लव लाइफ की, तो थोड़ा उतार चढ़ाव तो यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई देता है। लव लाइफ का प्रभाव बहुत अनुकूल नहीं है, चिंताएं बढ़ सकती हैं और आपके लिए कुछ निगेटिव स्थिति भी आ रही है। स्वास्थ्य के मसले पर देखा जाए तो सर्दी जुकाम के साथ साथ खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है मेष राशि वालों को? अपने कंठ पर शहद का तिलक अवश्य लगाएं आप। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृषभ राशि, चंद्रमा का प्रभाव आज आपके पंचम से निकलकर चतुर्थ भाव में आ रहा है। फोर्थ हाउस हमारे जीवन में उन घटनाओं को संबंध से जोड़ता है जिनका संबंध हमारे सुख से होता है, और चंद्रमा जब फोर्थ में रहेगा तो सुख के प्रति लालसाओं को बढ़ा देता है। पढ़ाई में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी तो नहीं है, क्योंकि सुख विद्यार्थिनः कुतो सुखम सुखार्थिनः कुतो विद्या। जो सुख चाहेगा उसको विद्या नहीं, और जो विद्या चाहेगा उसको सुख नहीं। दोनों एक दूसरे के शत्रु हैं।
तो सुख से विद्या का क्षय होता है, ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। व्यापार के लिए समय अनुकूल रहेगा। बिजनेस में आप जिस तरह से भी आगे बढ़ना चाहें आप आगे बढ़ सकते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से अनुकूलता आपको प्रदान ईश्वर की कृपा से होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को उतार चढ़ाव के साथ जूझना पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में मामला उतार चढ़ाव के साथ बढ़ रहा है। चीज़ें कई तरह से मिसमैच हो रही हैं, काम में मन कम लग रहा है। सरकारी क्षेत्र आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपको हर तरह से ध्यान में रखना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल की स्थिति अच्छी रहेगी, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और सपोर्ट का पूरा लाभ आपको प्राप्त होगा। लव लाइफ टफ सिचुएशन में जा रहा है, परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल हो रही हैं, संभालने का प्रयास करना पड़ेगा। लव लाइफ को बेहतर करने का प्रयास करना पड़ेगा। विवाह की चर्चा टाल दीजिएगा क्योंकि यहाँ स्थिति बिल्कुल भी आपके अपोजिट है। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या, लीवर की प्रॉब्लम और दांत की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज किसी छोटे बच्चे को अपने हाथों से कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। मिथुन राशि, चंद्रमा शाम तक के लिए तृतीय भाव में रहेंगे। पढ़ाई की स्थिति कई तरह से आपके लिए प्रतिकूल हो रही है। शिक्षा बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार संतुलित रहेगा, बिजनेस संतुलन में बना हुआ है, बिजनेस का प्रभाव संतुलन में रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए अवसर अच्छे मिल रहे हैं, अवसर का लाभ आपको अवश्य होगा। काम में मन लगेगा, पराक्रम की वृद्धि होगी, आपके लिए अनुकूलता रहेगी। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर को बेहतर करने का प्रयास करें। बहुत सारे ऐसे अवसर आपको प्राप्त होंगे जिनका डायरेक्ट संबंध आपसे होगा। दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव बढ़ेगा, एक दूसरे के प्रति अविश्वास की स्थिति रहेगी। पति पत्नी के बीच किसी अन्य का प्रवेश दिखता है।
लव लाइफ संकेत अच्छे दे रहा है। यहाँ पर स्थिति बहुत अनुकूल स्थिति में रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, पेट की समस्या, मिथुन राशि, कुछ आलस्य और माइग्रेन की भी समस्या आज हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मिथुन है? मिथुन राशि वालों को आज अपने कंठ पर शहद का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत उनसठ। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के द्वितीयस्थ चंद्रमा का प्रभाव कई तरह से आपको परेशान कर सकता है। द्वितीय भाव में चंद्रमा शिक्षा के प्रति उदासीन करता है, परेशानी देता है। पढ़ाई आपकी बढ़ सकती है, लेकिन मानसिक उद्विग्नता बढ़ जाएगी। व्यापार आपके लिए अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। बिजनेस के प्रभाव को आप बढ़ा सकते हैं। बिजनेस में निवेश का प्रभाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर उधर की बातों से उलझा रहा है। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप ध्यान देंगे तो आपके लिए पैसा निवेश करने का समय नहीं है। सरकारी क्षेत्र आप पे मेहरबान है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, सकारात्मक प्रभाव बढ़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति यात्रा से भी जुड़ती है। दाम्पत्य जीवन बहुत बेहतर है। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ कुछ मुश्किलों में आपको डाल रहा है। लव लाइफ की स्थिति को संभालने का प्रयास करें। विवाह की चर्चा टाल दें तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन से लेकर के और पेट की समस्या तक आपको बढ़ाता है। क्या उपाय करना है आपको? प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। सिंह राशि।
चंद्रमा आपकी ही राशि पर है, रुक रुक कर लेकिन बेहतर शिक्षा होगी। व्यापार अनुकूल है, मित्र साथ दे रहे हैं, रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, अचानक किसी मुश्किल में आ सकते हैं, नौकरी पर आंच आ सकती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूलता दिखाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको लाभ के अवसर बनेंगे। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा इधर उधर की बातों से आपको परेशान करेगा। लव लाइफ को संतुलन में लाने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और हड्डियों की दिक्कत दिखाता है। प्रयोग के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद को कुछ हरी सब्जी आदि का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत पचपन। अब चर्चा करते हैं कन्या राशि की, जहां चंद्रमा द्वादश में सुशोभित हैं, लेकिन शाम तक आपकी राशि में भी आ जाएंगे। पढ़ाई के लिए तो बहुत आज मानसिक विकार आ जाएगा, मन नहीं लगेगा पढ़ने में, उतार चढ़ाव बढ़ेगा, इधर उधर की बातें आपको परेशान करेंगी। व्यापार को लेकर के आप एक अलग जोन में, बिजनेस अनुकूल है, बिजनेस की स्थिति बहुत बेहतर रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अनुकूलता और दे रहा है, सकारात्मक प्रभाव रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में ऊंचाई छुएंगे आप। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को साधने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आप बहुत बेहतर ढंग से कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच का तालमेल थोड़ा सा कम होगा। एक दूसरे के प्रति विकृति आएगी। आज द्वादश का चंद्रमा है, सप्तम से छठे चंद्रमा है, तो ये पत्नी का सुख क्षय करता है, पति का सुख क्षय करता है। दोनों के लिए हम बताते हैं। हमारे मुंह से चूंकि हम मेल हैं, पुरुष हैं, तो मुंह से पत्नी अधिक निकलता है, लेकिन जो स्त्रियां हैं उसको अपने लिए कंसीडर करें। ऐसा थोड़ी कि मैं स्त्री के लिए <laughs> अलग से कुछ बोलूँगा, है ना, तो उसकी इसी तरह से कंसीडर करना होगा। तो कन्या राशि वाली जो महिलाएं हैं वो पुरुष के लिए, पति के लिए सोचें। लव लाइफ की स्थिति संतुलित है, अवसर अच्छे दे रही है, परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल हैं, कहीं कोई चिंता की आवश्यकता नहीं। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा बहुत इधर उधर की बातें परेशान कर सकती हैं, ध्यान देने की आवश्यकता है। क्या उपाय करना चाहिए आज? कन्या राशि वाले लोगों को आज भगवान गणेश का ध्यान करना है। ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। तुला राशि, आ गए चंद्रमा एकादश भाव में।
अब देखिए, आपकी ही जो राशि स्वामी हैं वो आज के नक्षत्रेश हैं, पूर्वा फाल्गुनी। मन प्रसन्न तो रहेगा आज, आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व दिखेगा, आपकी स्थिति, आपका वर्चस्व रहेगा। आप जहाँ भी हैं वहाँ पर आप अच्छा काम कर रहे हैं। व्यापार थोड़ा सा इधर उधर की चीज़ों में आपको परेशान करेगा। बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर कई तरह से आपको उलझाएगा आज। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों के लिए समय कई तरह से प्रतिकूल रहेगा, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बेहतर परिणाम दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आप कई तरह से बेहतर प्राप्त कर रहे हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा करेंगे। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा संतुलन में लाने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्थितियां इधर उधर की बातों से आपको परेशान कर रही हैं। स्वास्थ्य आपका परेशान करेगा। आज बहुत कुछ जैसे लॉस्ट सा फील करेंगे। उपाय क्या करना है, आज का दिन बेहतर हो जाए, माँ दुर्गा को एक घी का दीपक अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। वृश्चिक राशि, चंद्रमा दसम भाव में आए हैं शाम तक के लिए और फिर एकादश में भी आ जाएंगे जब कन्या में आएंगे। पढ़ाई दोपहर तक तो थोड़ा रुक रुक कर चल रही, दोपहर के बाद परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेंगी। व्यापार ज़बरदस्त रहेगा, बिजनेस में आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ उलझन और परेशानी देगा, प्राइवेट सेक्टर में आपको परेशानी मिल सकती है। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करिए। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा इधर उधर से परेशान करने वाली बात है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिल रहा है। लव लाइफ मुश्किलें देगा, परिस्थितियों को साधिए, लव लाइफ को बेहतर करने का प्रयास करिए। स्वास्थ्य के मामले में आपको डाइजेशन की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम दे रहा है। प्रयोग क्या करना चाहिए, अपने कंठ पर सरसों के तेल का तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। चर्चा करेंगे अब हम आगे आप सबके लिए धनु राशि की भाग्यस्थ चंद्रमा का प्रभाव आपके लिए अवसर दे रहा है। भाग्य मजबूत रहेगा, पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार को लेकर के थोड़ा सजगता अनिवार्य है। बिजनेस आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, सावधानी बरतें आप, बिजनेस को बेहतर करने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे अवसर आज प्रदान करेगा। धनुराशि, यात्रा के द्वारा लाभ होगा, कहीं यात्रा पर जा सकते हैं, कहीं भेजे जा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करिए, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूल लाइए। दाम्पत्य जीवन परेशान कर सकता है, दाम्पत्य जीवन को थोड़ा सा संभालने का प्रयास करिएगा। लव लाइफ बहुत बेहतर है, कोई परेशानी नहीं होगी। आपके लिए अवसर मिल जाए लव लाइफ में तो विवाह की चर्चा तक बात कर सकते हैं, क्योंकि आज भाग्य स्थान का चंद्रमा आपके लिए शुभ है। ये अवसर फिर अब एक महीना बाद ही आएगा। बारह अढ़ाई तीस, बारह राशियों में रिपीट जो होता है वो सत्ताईस से तीसवें दिन होता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन स्वस्थ महसूस कर रहे हैं, इसमें दो राय नहीं है। आपको बहुत कुछ सकारात्मक रहेगा। उपाय क्या करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज दो चीज़ों पर ध्यान देना होगा। एक तो किसी ज़रूरतमंद को आज भोजन करा दीजिएगा अपने हाथों से, और यात्रा में आज ध्यान देना होगा। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, अष्टम में चंद्रमा कई प्रकार से उतार चढ़ाव दे रहा है। पढ़ाई अच्छी चल रही है, लेकिन स्वास्थ्य की वजह से प्रभावित होंगे आप। बाकी अवसर अच्छे मिलेंगे शिक्षा के क्षेत्र में। व्यापार को लेकर के आज कुछ अनुकूल परिणाम प्राप्त हो रहा है। बिजनेस की स्थिति संतुलित है, परेशान नहीं होना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अनुकूलता दिखा रहा है, मन प्रसन्न रहेगा। सरकारी क्षेत्र में थोड़ा बहुत इधर उधर की बातें परेशान कर सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर को अनुकूल करने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन है, पति पत्नी के बीच एक दूसरे का साथ मिलेगा, सपोर्ट करेंगे।
लव लाइफ कई तरह से आपको परेशान करेगा। लव लाइफ में स्थितियां बहुत अच्छी नहीं हैं, उलझनें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? थोड़ा सा कच्चे दूध का तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत तिरपन। कुंभ राशि, आपके कुंडली में सप्तम में चंद्रमा का प्रभाव पढ़ाई में उतार चढ़ाव बढ़ा रहा है। शिक्षा की स्थिति कई तरह से परेशानी वाला है। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में आपको चिंता नहीं करना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए सकारात्मक परिणाम दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त अनुकूल रहेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ इधर उधर से आपको उलझन पैदा करेगा। स्वास्थ्य, कमर दर्द की शिकायत और दांतों की तकलीफ देगा। क्या उपाय करना है? आज शिवलिंग पर शहद से अभिषेक कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। अंतिम राशि मीन। परिस्थितिवश शिक्षा को आज आप संभालें। व्यापार तो बेहतर कर रहे हैं, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल अपने आप रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र उलझाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए परेशान करेगा। दाम्पत्य जीवन आज कुछ सोच समझ करके कदम बढ़ाएंगे तो अच्छा कर लेंगे। लव लाइफ एक अलग तरह के संतुलन में जाने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आपको आज कमर दर्द और डाइजेशन की समस्या दिखाता है। प्रयोग के तौर पर आज किसी छोटे बच्चे को टॉफ़ी चॉकलेट देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। 2 जनवरी के इस राशिफल के बाद अब कदम बढ़ेगा हमारा आपका 2 जनवरी के सक्सेस की, की तरफ।
रिंग फिंगर में लाल चंदन का पाउडर लगाइए और कंठ को स्पर्श कर दीजिए। आज का अब भाग्याक्षर मेष, ग अक्षर, वृषभ छोटा अ, मिथुन ब अक्षर, कर्क च, सिंह छोटी ई अक्षर, कन्या भ, तुला ध अक्षर, वृश्चिक फ, धनु ह अक्षर, मकर या कुंभ स अक्षर, मीन र। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लिखें, अपनी अपनी चंद्र राशि के अनुसार और अपने पास रख लें। चर्चा अब आज के स्पेशल आयुष्मान भव की। दिनांक 2 जनवरी को पैदा हुए लोगों के लिए हार्दिक शुभकामनाएं, जन्मदिन मुबारक हो। उपाय रहेगा, गौशाला में काले तिल का दान करें, किसी जरूरतमंद को कंबल और वस्त्र आदि का उपहार दें और 2 पीपल के पौधे दक्षिण दिशा में लगा दें। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, अपने हाथों से 3 बच्चों को दूध का दान कर दें, 2 कन्याओं के विवाह में मदद का संकल्प लें और शिवालय जाकर रुद्राभिषेक अवश्य कराएं। तो भैया आज के अंक में इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा। बहुत खुश रहिए और हाँ, 15 तारीख तक अभी गाज़ियाबाद में हम बने हुए हैं, तो 15 तारीख तक गाज़ियाबाद मिलना चाहें जल्दी से समय ले लीजिएगा। तो देखते हैं कल कल आज आज परसों परसों कौन आता है मिलने। मिलने के लिए nine five six zero double four seven triple zero पर अभी व्हाट्सअप करिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी।
कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।